हेलो दोस्तों, मैं हूँ pratiksha और आपका cooking with tiny hand channel में स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वेज बर्गर की रेसिपी। तो चलिए वेज बर्गर की रेसिपी शुरू करते हैं। वेज बर्गर बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट चाहिए टमाटो स्लाइसेस, प्याज के गोल गोल कटे हुए रिंग्स, कड़ी पत्ता, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई मिर्चियाँ, बेकिंग सोडा, स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार लाल मिर्ची पाउडर, जीरा, हल्दी पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट और सरसों के बीज। और सॉसेस में हमें चाहिए पिज़्ज़ा सॉस या फिर पास्ता सॉस और मेयोनीज और बर्गर के बॉन्स। और हमें चाहिए बेसन और दो उबले हुए आलू। अब हम ले लेंगे एक पैन। उस पैन में हमें डाल देना है तेल और तेल गरम होने देंगे। अब देख सकते हैं तेल गरम हो चुका है। अब हम उसमें डालेंगे सरसों के बीज, कड़ी पत्ता, जिंजर गार्लिक का पेस्ट यानी अदरक लहसुन का पेस्ट, जीरा, हल्दी पाउडर और उसे दो तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब मैंने उसे फ्राई कर लिया है। अब वो रेडी हो चुका है। अब हम उसे साइड में रखेंगे। अब हमें लेना है उबले हुए आलू और उसे मैश कर लेना है। और ये जो मसाला है, फ्राइड मसाला, हमें आलू में डाल लेना है और मिक्स कर लेना है। और हमें उसमें डालना है नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और कोरिएंडर लीव्स यानी धनिया, और फिर से उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब जैसे डव बनाते हैं ना, मतलब रोटी का, वैसे ही बना लेना है। अब हम उसको साइड में रखेंगे और बेसन ले लेंगे और बेसन में हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एकदम स्मूथ बैटर हमें बनाना है। उसको मैं अब देख सकते हैं मैं मिक्स करके कैसा बैटर बना रही हूँ। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे हम उसमें फ्रेंड्स, और आप देख सकते हैं मैंने इसके साथ स्मूथ बैटर बना लिया है। अब हम उसे भी साइड में रखेंगे। अब हमें क्या करना है, जो हमारा पोटैटो स्टफिंग था उसके छोटे-छोटे गोल-गोल बॉल्स बना लेना है। आप आपके हिसाब से बॉल्स बनाइए, मैं मेरे मतलब जो बर्गर बने उसके हिसाब से बॉल बना रही हूँ। हमें क्या करना है, उसे अभी साइड से मतलब टॉप से प्रेस करना है। और आप देख सकते हैं मैं किस तरह से उसको प्रेस कर रही हूँ और किस तरह से उसे बना रही हूँ। अब देख सकते हैं मैंने दोनों उसको सेम तरीके से बना लिया है। अब हमें क्या करना है, जो बेसन का स्मूथ बैटर था उसमें बेकिंग सोडा डाल देना है। ये स्टेप आपको लास्ट में करना है, जब सब रेडी हो चुका है तभी करना है, वरना पहले करोगे तो वो मतलब अच्छी तरह से वर्क नहीं करेगा सोडा, बेकिंग सोडा। अब हमें क्या करना है, जो हमारा पोटैटो स्टफिंग के जो बॉल्स थे उसको डाल देना है बेसन के फ्लोर में और अच्छी तरह से उसे डुबा लेना है। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से चारों मतलब चारों तरह से उस पर फ्लोर डाल रही हूँ, वो ग्राम फ्लोर।
अब मैं दूसरे इसको भी उसी तरह से कर लेती हूँ। अब हमें क्या करना है, इसे फ्राई कर लेना है। जब तक कि ये ऐसे गोल्डन हो जाए ना, थोड़ा क्रिस्पी क्रिस्पी, तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से फ्राई कर रही हूँ। अब वो रेडी हो चुका है क्योंकि वो थोड़ा गोल्डन दिख रहा है। अब हम उसे सर्व करेंगे। अब देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से वो रेडी हो चुका है। अब हमें लेना है जो बर्गर के बंस, उसको मैंने हाफ हाफ कर लिया है फ्रेंड्स। और हम पहले स्प्रेड करेंगे पिज़्ज़ा सॉस। मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा एंड पास्ता सॉस लिया है। आप सिर्फ पिज़्ज़ा सॉस या फिर पास्ता सॉस या शेजवान चटनी कुछ भी ले सकते हैं। और फिर हम लेंगे मेयोनीज़, और मेयोनीज़ को भी हम उसमें स्प्रेड कर लेंगे फ्रेंड्स। अब देख सकते हैं मैं किस तरह से उस पर स्प्रेड कर रही हूँ। अब मैंने मेयोनीज़ भी स्प्रेड कर लिया है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, स्लाइसेस लेना है, टमाटो की स्लाइसेस, और उसके ऊपर डाल देना है। अब हमारा जो वड़ा था, मतलब हमने बनाया था, वो उसके ऊपर रख देंगे। अब हमें डालना है उसके ऊपर अनियन रिंग्स, और फिर से हम उसमें टमाटो के स्लाइसेस डाल देंगे। और अब हम उसे दूसरे बर्गर बन से कवर कर लेना है। अब हमारा वेज बर्गर जो है वो रेडी हो चुका है। अब मैं कर रही हूँ प्लेटिंग। मैंने मेयोनीज़ लिया और मेयोनीज़ के कुछ डॉट्स में डाल रही हूँ उसके ऊपर। अब हमारा होममेड बर्गर जो है वो रेडी हो चुका है। ये आप इसे मतलब ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही डिलीशियस और जल्दी बनता है फ्रेंड्स। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो डालूँ तो आपको जल्दी मिल जाए।